Hey guys, welcome to Resource Point. आज हम लोग यहाँ पे स्टार्ट करने वाले हैं Vision Ias के Current AffairsJo कि हमारी जनवरी मंथ की है। तो काफ़ी टॉपिक कंप्लीट हो गई है, अभी हम लोग एनवायरनमेंट देख रहे हैं। आइए स्टार्ट करते हैं। कल हमने दो लेसन यहाँ पे कंप्लीट किया था, आज स्टार्ट करेंगे हम, हम लोग ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट के साथ and then move on to the e waste देखेंगे, सोलर रूफटॉप सिस्टम देखेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अंटार्कटिक के ओजोन होल के बारे में यहाँ पे बात की जा रही है और फिर मैराइन हीट वेव्स। तो ये सारे टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कितने टॉपिक्स आज हम लोग कंप्लीट कर पाते हैं। कल जो एक क्वेश्चन डिस्कस की थी उसके आंसर आप लोग के साथ शेयर कर लेती हूँ। As per the industrial employment standing order central rule amendment rule 2018 के हिसाब से आपको बताना है कि इन दोनों में से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। फर्स्ट है कि अगर रूल्स जो है वो फिक्स टर्म एम्प्लॉयमेंट के साथ इंप्लीमेंट किया जा रहा है तो ये ईजियर होगा फर्म्स और कंपनी को कि वो यहाँ पे वर्कर्स के लिए सारी बातें रखें। सेकेंड है कि कोई भी नोटिस यहाँ पे टर्मिनेशन का, जो एम्प्लॉयमेंट है उसके टर्मिनेशन का नेसेसरी नहीं है कि वो यहाँ पे दे, वो भी टेम्प्रेरी वर्कमैन के लिए। तो दोनों स्टेटमेंट में से कौन से करेक्ट है? तो यहाँ पे दोनों स्टेटमेंट एब्सोल्युटली करेक्ट है। तो इसको थोड़ा ध्यान में रख के चलना है। हम लोग जो फिक्स टर्म एम्प्लॉयमेंट वाली चैप्टर्स देखे थे इकॉनमी में, तो उसको आप लोग अच्छे से पढ़ लीजिएगा। अब आइए आगे चलते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट के साथ। न्यूज़ में क्यों है, पहले टॉपिक समझने का कोशिश कीजिए। ह्यूमन और wild life conflict, it means कि जब ह्यूमन बीइंग और जानवर, जानवरों के बीच में जो कॉन्फ्लिक्ट होती है उसको हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। अब ये कैसा कॉन्फ्लिक्ट होता है, क्या है, चलिए आगे बढ़ते हैं। न्यूज़ में बताया जा रहा है कि 88 ह्यूमन डेथ हुए हैं, यानी ह्यूमन बीइंग का जो है टू 88 ऐसे लोग हैं जिनका डेथ हुआ है, वो भी मेजॉरिटी में, जो कि वर्स्ट एवर बताया जा रहा है किसी भी साल। और ये पैटर्न जो है कंसिस्टेंट हमें देखने को मिलता है मेजॉरिटी ऑफ स्टेट्स में, और यही हमें दिखाती है human wild life conflict. It means कि आप देखो कि जब भी ऐसे कोई रास्ते होते हैं जो जंग, जंगल वाले रास्ते होते हैं, तो वहाँ से गुजरने पे बहुत सारे एनिमल्स के द्वारा ह्यूमन बीइंग को मार दिया जाता है, और समटाइम्स जो है ह्यूमन बीइंग भी एनिमल को जो है मार देते हैं, उनके गाड़ी से टक्कर लग गया या फिर सो कॉल्ड एक्सीडेंट यहाँ पे कुछ भी हो गया, तो उससे भी आपको देखने को मिलता है। तो ये ह्यूमन और एनिमल के बीच में कॉन्फ्लिक्ट है। आप समझते हैं कि क्या नेचर है और ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट का क्या एक्सटेंड है जो कि आज के डेट में इंडिया में। तो इंडिया में आप देखोगे कि ह्यूमन एनिमल जो कॉन्फ्लिक्ट है इसको पूरे कंट्री में देखा जाता है, और इंक्लूडिंग मंकी भी। जैसे कि आप देखते हो कि कुछ अर्बन सेंटर्स में जो मंकी बहुत परेशान करते हैं ह्यूमन बीइंग को, तो उसको भी यहाँ पे इंक्लूड किया जाता है ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट में। क्रॉप रेडिंग बाय एंगुलेट्स और वाइल्ड पिग जो है, जो जंगली सुअर होते हैं, और डिप्रेडेशंस बाय एलिफेंट। कई बार आप एलिफेंट भी आप देखते हो कि वो घुस आते हैं बहुत सारे ऐसे, और एलिफेंट के द्वारा भी कई बार कई लोगों को मार दिया जाता है। कैटल लिफ्टिंग होता है, थ्रेट्स है हमारे जितने भी देखते हो आप टाइगर के द्वारा लेपर्ड और अदर वाइल्ड एनिमल जब कभी भी वो गांव वगैरह में घुस जाते हैं तो उनसे हमें डर होता है। बहुत बार आप लोग वीडियो भी वायरल होते हुए देखे होंगे कि लॉकडाउन के टाइम में एक लेपर्ड था जो कि घर के बाहर बैठा हुआ था, तो वो पूरे रोड सन्नाटे थे, तो लेपर्ड्स भी चलते आ रहे थे, सोच रहे थे अच्छा कोई है नहीं तो ये भी उनके टहलने का जगह है। और कई बार आप देखते हो कि ऐसा कहानी देखने को मिलता है कि कई बार तो स्कूल में एक बार मैं देखी थी कि कोई मीन्स जो टाइगर घुस के बैठ गया था। तो ये आप लोग देखते हो कि जब टाइगर इस तरीके के कुछ भारी भरकम जो जानवर है अगर वो अपने जंगल से निकल कर अगर सिटीज़ में घुस जाते हैं, गांव में घुस जाते हैं, तो काफ़ी ज़्यादा वहाँ पे तो आपको देखने को मिलता है कि जान माल की क्षति होती है। तो इस तरीके से बताया जा रहा है कि एनिमल कॉन्फ्लिक्ट को हमारे कंट्री में इसको रिकॉग्नाइज़ किया जाता है, कहा जाता है कि हाँ ऐसी कोई प्रॉब्लम है। ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट अगर आप देखोगे तो इनसाइड प्रोटेक्टेड एरिया भी होता है और प्रोटेक्टेड एरिया के बाहर भी होता है। ऐसा नहीं कि सिर्फ प्रोटेक्टेड एरिया के बाहर ही होता है, प्रोटेक्टेड एरिया के अंदर भी आपको देखने को मिलेगा। जो इस तरीके की कॉन्फ्लिक्ट है उसकी इंटेंसिटी अगर हम लोग देखें तो ज़्यादा से ज़्यादा आपको प्रोटेक्टेड एरिया के बाहर ही देखने को मिलता है। प्रोटेक्टेड एरिया के अंदर अगर आप लोग को मैं याद कराऊं तो एक बार एक वीडियो जो बहुत वायरल हुआ था जिसमें एक आदमी था, वो शेर का जो पिंजरा होता है ना, पिंजरा ही मैं कह रही हूँ, शेर के पिंजरे में जो गिर गया था उसमें एक टाइगर के जो बच्चे थे उसने उनको मार दिया था। तो वो आप समझ सकते हो कि प्रोटेक्टेड एरिया के अंदर कैसा जो है आपका ये कॉन्फ्लिक्ट होता है। लेकिन प्रोटेक्टेड एरिया के बाहर तो बहुत तरीके का कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिलता है। तो लेकिन मेजोरिटी इंटेंसिटी यहाँ पे बताया जा रहा है कि हाँ प्रोटेक्टेड एरिया के बाहर ही ये कॉन्फ्लिक्ट ज़्यादा होता है। ये जो असर्शंस है ये फर्दर वैलिडेट किया गया है। यहाँ पे मानसून सीज़न जब हमारा 2019 का था तो उस समय यूनियन मिनिस्ट्री जो थे उनके द्वारा लोकसभा में इन्फॉर्म किया गया था कि यहाँ पे एलिफेंट के द्वारा 2398 लोगों की जान गई है। वहीं अगर two thousand two hundred sorry only 224 peoples की जान गई है टाइगर के द्वारा, वो भी लास्ट फाइव ईयर में। तो ये चीज़ें भी बताई गई है 2019 में। हंड्रेड एलिफेंट से ज़्यादा जो है ना वो ह्यूमन रिलेटेड एक्टिविटीज़ के कारण जो है उनका डेथ हो गया। अभी आप लोग रिसेंटली ही देखे होंगे, लास्ट ईयर की न्यूज़ थी जो एलिफेंट को केरल में किसी ने खिला दिया था बम डालकर जो है आ, वो पाइनएप्पल में शायद बम डाल के उनको खिला दिया गया था, जिसमें कि वो प्रेग्नेंट एलिफेंट थी। तो काफ़ी ज़्यादा उसका क्रिटिसिज्म भी हुआ था। तो खेल खेल में देखिए ऐसा भी होता है। तो ये भी बताया गया कि हंड्रेड से ज़्यादा एलिफेंट की भी जान गई है, कुछ हम लोग ऐसा काम करते हैं इसके वजह से। और कुछ तो यहाँ पे देखते हो कि जो इवोरी वगैरह है उनका जो दांत होता है उनकी ट्रेडिंग बहुत ज़्यादा होती है, तो उसके लिए एलिफेंट की मीट के लिए, तो इस तरीके से भी उनके साथ जो है ना ये हादसा होते रहता है। और यहाँ पे आप देखो कि पॉइजनिंग है, जहर दे के भी मार दिया जाता है कई बार, इलेक्ट्रोक्यूशंस होता है, कई बार बिजली की तार से सड़ जाने के कारण भी एलिफेंट की जान चली जाती है। साथ ही कई बार आप देखते हो कि ट्रेन से भी कोलाइड हो जाते हैं। कई बार ऐसा होता है कि हाथियाँ जो है वो रेलवे ट्रैक को क्रॉस करते रहती है और उसी समय अगर ट्रेन आ जाती है तो उनकी एक्सीडेंट हो जाती है। तो बहुत तरीके से आप देखो कि प्रोटेक्टेड एरिया के बाहर बहुत तरीके का ऐसी एक्सीडेंट इंसिडेंट हो जाती है जिनके कारण उनकी जो है जान चले जाती है। लेकिन अब समझते हैं कि क्या रीज़न है इस कॉन्फ्लिक्ट के पीछे, क्यों इतना कॉन्फ्लिक्ट हमारे इंडिया में बढ़ते जा रहा है। तो सबसे पहला कि उनका हैबिटाट लॉस या फिर फ्रेगमेंटेशन, जहाँ पे भी जानवर लोग रह रहे हैं, चाहे वो एलिफेंट हो, टाइगर हो, उनकी रहने की जगह ख़त्म हो रही है। आज के डेट में आप देख रहे हो कि हमारे यहाँ से ग्रीनरी गायब हो रहा है, जस्ट because क्योंकि डेवलपमेंट हो रही है। जहाँ पे भी ज़मीन है उसको पूरा प्लास्टर करके या तो वहाँ पे घर बना दिया जा रहा है, या तो कॉम्प्लेक्स, या तो मॉल, कुछ भी वहाँ पे डेवलपमेंट करने की बात की जा रही है। तो इसलिए बहुत सारा ऐसा जगह है जहाँ पे जानवरों की रहने की जगह ख़त्म हो गई है, या फिर जानवरों की रहने की जगह जो है फ्रेगमेंट हो गई है, छोटे-छोटे टुकड़ों में बट गई है। तो ये आप देख सकते हो कि सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही है। सेकंड प्रॉब्लम अगर आप लोग देखो तो पॉपुलेशन बहुत बढ़ते जा रहा है। ये भी प्रॉब्लम है कि पॉपुलेशन बढ़ते जा रही है। और अगर आप लोग देखो कि कुछ एनिमल की जो पॉपुलेशन है, जैसे कि ब्लैक बक हो गया, नीलगाय हो गई, टाइगर हो गई, लेपर्ड है, एलिफेंट है, वो यहाँ पे भी बढ़, इसी के कारण जो है ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट भी बढ़ते जा रहा है। और ख़ासकर आपको जंगल वाला एरिया में देखने को मिलेगा या तो गाँव वाले एरिया में आपको देखने को मिलती है। थर्ड है कि लैंड यूज़ चेंज एक कारण है। It means कि आज के डेट में जिस तरीके से ज़मीन को यूज़ किया जा रहा है वो हमारे ट्रेडिशनल मेथड से थोड़ा चेंज हो रहा है। ज़मीन को हम लोग एक अलग तरीके से यूज़ करते हैं। आज के डेट में आप देखो कि फॉरेस्ट एरिया के बाहर जो है लैंड यूज़ जो है पूरी तरीके से चेंज हो चुका है। कहीं पे आप देखोगे कि बहुत तरीके का कंस्ट्रक्शन वर्क चल रहा है। साथ ही एडवर्स क्लाइमेट इवेंट भी हो रहे हैं। कई बार आप देखो कि लगातार जो है कुछ ऐसा नेचुरल डिजास्टर्स का फेस चलते ही रहता है, या तो ड्रॉट आया, या तो फ्लड आ गया, या तो अर्थक्वेक आ गया। तो कुछ ऐसे नेचुरल डिजास्टर्स भी है जिनके कारण जानवरों को तकलीफ़ होती है। जैसे आज के डेट में क्लाइमेट चेंज के कारण आप देख रहे हो कि बहुत सारे ग्लेशियर्स पिघलते जा रहे हैं। अब आर्कटिक रीजन में जो ग्लेशियर होते हैं, आइस शीट्स होते हैं, उसमें भी बहुत तरीके के जीव जंतु रहते हैं, जैसे कि पेंगुइन आप देखो या फिर पोलर बियर है। तो एक हम लोग ने एक डिस्कस भी किया था जिसमें हम लोग ने एक रिपोर्ट देखा था कि पोलर बियर की भी संख्या, पॉपुलेशन बहुत कम हो गया है, क्योंकि आइस शीट सब पिघलते जा रहे हैं ना, वो लोग तो बर्फ़ के सिल्ली पे रहते हैं। तो इसलिए आप लोग देखो कि उनका हैबिटाट लॉस हो रहा है और क्लाइमेट चेंज भी एक दूसरा यहाँ पे एंगल है जिसके कारण जो है आज के डेट में ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है। साथ ही एडेप्टेबिलिटी है, एंथ्रोपोजेनिक इकोसिस्टम को जो है ना अडेप्ट करने की भी यहाँ पे प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। यानी कि बहुत सारे वाइल्ड लाइफ स्पीसीज़ है जो कि इस तरीके का जो चेंजिंग लैंडस्केप है वो भी बिहेवियर चेंज होने के कारण तो उसको वो अडॉप्ट तो कर रहे हैं। और ये ट्रू है कि एलिफेंट और कुछ सर्टेन जो वाइल्ड लाइफ स्पीसीज़ है जैसे कि ब्लैक बक है, नील गाय है, जो कि नदर्न रीजन में आपको देखने को मिलेगा और या फिर सदर्न रीजन में, तो वो भी यहाँ पे आप देखो कि ये वाइल्ड लाइफ एनिमल्स ऐसे हैं जो कि आपका देखने मीन्स एंथ्रोपोजेनिक इकोसिस्टम को जो है अडेप्ट तो कर रहे हैं लेकिन कहीं ना कहीं उनको मुश्किल हो रही है, और अडेप्ट कर रहे हैं तो कॉन्फ्लिक्ट भी ज़्यादा बढ़ रहा है। साथ ही वाइल्ड लाइफ स्पीसीज़ आप देखो कि यहाँ पे एक्सीडेंटल डेथ के कारण बहुत इंपैक्ट हो रहे हैं, क्योंकि डेवलपमेंट हो रहा है इंफ्रास्ट्रक्चर का। कभी आप देखो कि बहुत ज़्यादा रेलवे लाइंस आपकी बिछाई जा रही है, सड़कें बन रहे हैं, कनेक्टिविटी आपका ज़्यादा से ज़्यादा हो रहा है, तो कनेक्टिविटी बढ़ रही है। तो इसलिए जहाँ पे गांव-गांव में आप देखो कि पहले जहाँ सड़कें नहीं थे, कच्ची सड़कें थी, लेकिन आज के डेट में जो पीएम सड़क योजना है उसके कारण जो है बहुत ज़्यादा सड़कें बन गई है, इवन कनेक्टिविटी आपकी बढ़ गई है, इलेक्ट्रिसिटी वायर जो है यहाँ वहाँ आपका बिछाया गया है, जिसके कारण भी जब जानवर उससे टकराते हैं तो उनकी डेथ हो जाती है। तो ये सारे रीजंस है जो कि आपका बताया जा रहा है कि ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट क्यों बढ़ा है। लेकिन क्या क्या कॉन्सिक्वेंसेज है अगर इस तरीके का ह्यूमन कॉन्फ्लिक्ट आगे बढ़ते जाएगा, ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट, तो इससे परिणाम क्या निकल कर आएगा। सबसे पहले आप देखो कि क्या हो जाएगा कि एनिमल के थ्रू जो है एंटीपैथी आ जाएगा। It means कि डायरेक्ट इफेक्ट अगर हम लोग इसका देखेंगे जो बढ़ते जा रहा है, तो एनिमल के प्रति जो आज के डेट में हमारा प्यार है, सहानुभूति है, वो कहीं ना कहीं ख़त्म होने लगेगा और इससे क्या होगा कि कॉन्फ्लिक्ट और बढ़ जाएगा। साथ ही साथ आप देखो कि रिटेलिएशंस होगा एक्सट्रीम केसेस में। कुछ सेवरल केसेस है जहाँ पे एक्सट्रीम स्टेप्स लिया जाता है, जैसे कि आप देखो कि कुछ जंगली जानवरों को ना एक साथ इमीडिएट कलिंग हो जाता है, यानी कि एक साथ उनको ला कर उनके सारे पॉपुलेशंस को मार दिया जाता है। फॉर एग्जांपल आप देखो कि रिसेंटली क्या हुआ है कि सिक्स ईयर की जो ओल्ड टिग्रिस एवनी थी, इनको यहाँ पे थर्टीन ह्यूमन बींग को जिसने इन्हें मारा था, ये स्मॉल टिग्रिस अवनी थी, इनके द्वारा, यानी कि छोटे टाइगर थे, कब थे, उनके द्वारा तेरह ह्यूमन बीइंग को मार दिया गया था। और उसके बाद क्या हुआ कि एक प्राइवेट हंटर का जो बेटा था ना, वो उनको मतलब कि गोली से मार दिया उस टिग्रिस अवनी को। It means कि वो जो टाइगर थी, कब था, मीन्स जो छोटा बच्चा था टाइगर का, उसको यहाँ पे कोई प्राइवेट मीन्स जो प्राइवेट हंटर का जो बेटा था ना, उस उसने उसको गोली से मार दिया, क्योंकि वो तेरह ह्यूमन बीइंग का जान ले लिया था। तो इस हिसाब से आप समझ सकते हो कि अगर कोई जानवर अगर इंसान का जान ले रहा है तो इंसान भी उस जानवर को छोड़ नहीं रहा है, मार के ही छोड़ रहा है। तो ये एक आप देखो कि एक्सट्रीम केसेस में रिटेलिएशंस भी है, it means कि बदला भी लिया जा रहा है, साथ ही लॉस ऑफ लाइफ और प्रॉपर्टी है। इसके साथ आप देखो कि लॉ लाइफ्स और जो कॉन्फ्लिक्ट है, इसकी आपका जो है ना लॉस हो रहा है, जिससे कि आप देखो कि ह्यूमन हैबिटा हैबिटेशंस में इंजरीज भी आ रही है। तो इससे क्या होता है ना कि ह्यूमन वाइल्ड लाइफ जो कॉन्फ्लिक्ट है, इससे कई बार आप देखोगे कि लार्ज जो एग्रीकल्चर हैबिटेशन है, जहाँ पे एग्रीकल्चर जो आपका खेती बाड़ी होता है, उसकी भी डिस्ट्रक्शन देखने को मिलती है। तो लाइफ भी लॉस हो रहा है, साथ ही साथ ह्यूमन हैबिटेशंस को भी इंजरीज हो रही है। तो ये सारी प्रॉब्लम अगेन जो है आप देखो कि इससे लाइफ और प्रॉपर्टी भी जो है वो भी लॉस होता है। तो ये सारे कॉन्सिक्वेंसेज है और ये सारा बढ़ते भी रहेगा। तो क्या हमारे सरकार के द्वारा कुछ काम नहीं किया जा रहा है? ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हमारी सरकार इसके ऊपर पूरा बात करती है और कई बार इनिशिएटिव भी लेकर आई है। तो देख लेते हैं, recently standing committee of national board of wild life के द्वारा कुछ एडवाइजरी यहाँ पे अप्रूव किया गया है। जैसे कि फर्स्ट है कि हमारे यहाँ एक हमारे जो ग्राम पंचायत होते हैं उनको एम्पावर किया गया है और उनको ये कहा गया है कि जो भी यहाँ पे एनिमल, वाइल्ड एनिमल और ह्यूमन बीइंग के बीच में जो कॉन्फ्लिक्ट होता है वो इसको डील करेंगे एज पर द सेक्शन जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 है, उस कानून के सेक्शन 11(1) बी के हिसाब से कि जो ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट होते हैं वो कहाँ आपका रखा गया है, तो ये सेक्शन 11(1) बी याद रखिएगा, सेक्शन 11(1) बी। सेकंड यहाँ पे है कि जो एड ऑन कवरेज है प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, जो कि हम लोग ने कल देखा था, आ, नहीं इन्वायरमेंट इकोनॉमी के लास्ट लेसन में थर्ड पार्ट में हमने देखा था कि फसल बीमा योजना जिसमें कि इंश्योरेंस रखा गया है क्रॉप के लिए, तो इसमें एडिशनल एड ऑन किया गया है कि अगर मान लीजिए कि ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट के कारण अगर फसल डैमेज होते हैं तो उसमें भी इंश्योरेंस दिया जाएगा, जो कि बहुत ही अच्छी बात है।
थर्ड है यहाँ पे कि फॉडर और वाइल्ड सोर्सेज को जो है ये आपका फॉरेस्ट एरिया के अंदर लाया गया है। साथ ही इंटर डिपार्टमेंटल कमेटी को भी यहाँ पे प्रिस्क्राइब किया गया है लोकल और स्टेट लेवल पे। साथ ही अर्ली वार्निंग सिस्टम को भी अडॉप्ट किया जाएगा और कुछ बैरियर्स को क्रिएट किया गया है। साथ ही dedicated circle wise control room है जो कि आपका यहाँ पे टोल फ्री हॉटलाइन नंबर है और ये ऑपरेट होगा ट्वेंटी फोर इंटू सेवन। साथ ही साथ ही साथ कुछ हॉट स्पॉट देखा जाएगा, it means कि कहाँ पे ज़्यादा एनिमल ह्यूमन कॉन्फ्लिक्ट होता है और स्पेशल प्लान वहाँ के लिए इम्प्लीमेंट किया जाएगा। तो ये सारे कुछ इनिशिएटिव्स है जो कि गवर्नमेंट के द्वारा लिया गया, लेकिन कुछ और भी इनिशिएटिव्स है जो कि सरकार हमारे लिए लेती है इस एनिमल ह्यूमन कॉन्फ्लिक्ट को कम करने के लिए। तो सबसे पहला है कि national wild life action plan है, जिसमें कि गाइडलाइन प्रिस्क्राइब किया जाता है ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट को मिटिगेट करने के लिए। और इसमें क्या क्या है, सबसे पहले नेशनल, रीजनल और स्टेट लेवल डेटाबेस बनाना है। It means कि ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट का नेशनल लेवल पे कितने लोगों की जान जा रही है, कितने जानवरों की जान जा रही है। स्टेट लेवल पे भी हर एक राज्य का अलग अलग रेशियो होता है। हर एक राज्य में जो नंबर ऑफ पॉपुलेशन होते हैं जिनकी डेथ होती है, नंबर ऑफ एनिमल्स होते हैं जिनकी डेथ होती है, तो वो डिफरेंट है। तो स्टेट लेवल में अलग अलग बनाना है और ये इसलिए बनाना है क्योंकि अगर स्टेट गवर्नमेंट के थ्रू अगर इस तरीके का डेटाबेस क्रिएट किया जाएगा तो इससे ये समझ में आएगा कि किस स्टेट में ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट की जो घटना है वो ज़्यादा देखने को मिलती है और किस स्टेट में नहीं है। तो उस हिसाब से रिगरस प्लान बनाने की ज़रूरत है। साथ ही फर्दर आप देखो कि कम्युनिटी पार्टिसिपेशन को इंक्रीज़ किया जा रहा है, जिसमें कि ये ह्यूमन वाइल्ड जो कॉन्फ्लिक्ट है उसको मिटिगेट किया जा सके। एजुकेशन की ज़रूरत है, लोगों में अवेयरनेस की ज़रूरत है, तो किस तरीके से इसको टैकल करना है वो यहाँ पे दिया गया है। कुछ जो एग्जाम्पल आप देखोगे कि सक्सेसफुल कम्युनिटी पार्टिसिपेशन और को एग्जिस्टेंस का एग्जाम्पल भी है, जैसे कि बिश्नोई ट्राइब है राजस्थान की, सोली गैस है वो भी B R T tiger reserves में, बाई गैस है कान्हा नेशनल पार्क का। तो इनका अपना खुद का पार्टिसिपेशन है और वो यहाँ पे काम करते हैं कि कैसे ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट को कम किया जाए। साथ ही यहाँ पे एक सेंटर ऑफ एक्सीलेंस है, वो भी ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट जो है उसको मिटिगेट करने के लिए, और ये काम करते हैं ministry of environment forest and climate change के तहत, जिसमें कि ये एड्रेस किया जाता है कि क्या क्या मेजर्स लेना चाहिए, वो लॉन्ग टर्म भी हो, लंबे समय तक भी काम करे, शॉर्ट टर्म भी हो, छोटे समय में भी काम करे, जिससे कि जो ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट का जो एडवर्स इम्पैक्ट है उसको टैकल कर सके। साथ ही नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी तो आपका 2018 में बनाया गया है, जिसमें इस चीज़ को भी ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट को भी इंक्लूड किया गया है। साथ ही क्या क्या प्रोविज़न यहाँ पे लिया जा रहा है जिससे कि जो इरेंट एनिमल है उसको डील कर सके। तो यहाँ पे वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है 1972 का, ये कानून है बाकायदा, जिसमें कि अथॉरिटीज़ को यहाँ पे एम्पावर किया गया है कि कोई भी प्रॉब्लमेटिक अगर एनिमल है, जैसे कि जिसको कि आपका डिक्लेयर किया गया है कि प्रोटेक्टेड स्पीसीज़ है एज वर्मिन है या फिर कर्ल्ड है, तो इस तरीके के एनिमल को जो है ना कैसे डील करना है ये भी यहाँ पे रखा गया है। रिसेंट टाइम में यहाँ पे एग्जाम्पल भी दिया गया है कि जो हिमाचल प्रदेश में मंकी है और बिहार में जो नील गाय और वाइल्ड बोर है उसको वर्मिन डिक्लेयर किया गया है। तो वर्मिन कुछ ऐसे एनिमल होते हैं जो कि ये माना जाता है कि वो हमारे फसल को बर्बाद करते हैं या फिर वो जान मतलब कि वो ऐसे एनिमल होते हैं जिसके कारण ह्यूमन बीइंग को प्रॉब्लम होती है, तो वैसे ही एनिमल्स को वर्मिन डिक्लेयर कर दिया जाता है। मास स्टेरिलाइजेशन ड्राइव चल रहा है जिससे कि जो फास्टर प्रोडक्शन ग्रोथ हो रहा है, मंकी की जो ग्रोथ हो रही है उसको रोकने के लिए स्टेरिलाइजेशन प्रोसेस चल रही है। तो ये हिमाचल प्रदेश में भी आपको देखने को मिलेगा। तो चलिए ठीक है, इस तरीके का भी यहाँ पे जो इरेंट एनिमल है उनके लिए क्या-क्या प्रोविज़न लिया जा रहा है ये बताई जा रही है। साथ ही यूपी गवर्नमेंट के द्वारा भी इन प्रिंसिपल अप्रूवल दिया गया है कि मैन एलिफेंट कॉन्फ्लिक्ट को डिजास्टर लिस्ट के अंदर जो स्टेट डिजास्टर रिस्पांस फंड है उसके अंदर लाना चाहिए। साथ ही एनजीटी के द्वारा भी मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट फॉरेस्ट और क्लाइमेट चेंज को ये कहा गया है कि सारे एलिफेंट कॉरिडोर को इंडिया में as a eco sensitive zone जैसा डिक्लेयर करना चाहिए। साथ ही Indo German wild human wildlife conflict mitigation project है जिसका ऑब्जेक्टिव है कि कुछ गाइडलाइंस लेकर आए और जो ह्यूमन और वाइल्ड लाइफ जो एक साथ <laughs> जो है वो रह सके इस तरीके का। तो ये यहाँ पे भी आप लोग वे फॉरवर्ड में ज़रूर लिख सकते हो कि ये सारे जो है स्टेट डिजास्टर रिस्पांस फंड जो है उसके अंदर इसको लाना चाहिए, जिससे कि जो भी लाइफ और जो प्रॉपर्टी का लॉस होता है एक्चुअली जो फंड देनी होती है, कुछ राशि धनराशि देनी होती है किसी भी लोगों की डेथ पे, तो वो यहाँ से दे सके state response disaster response fund से, ठीक है। और यूपी गवर्नमेंट के द्वारा भी अच्छा यहाँ पे लिया गया है कि इसको डिजास्टर जैसा इंक्लूड करना चाहिए। साथ ही एनजीटी के द्वारा भी नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल है, इनके द्वारा भी सही लिया गया है कि यहाँ पे जितने भी एलिफेंट कॉरिडोर है, एलिफेंट कॉरिडोर मीन्स कि ऐसा रास्ता जिससे कि एलिफेंट ही सिर्फ वहाँ पे टहलते हैं, तो उन रास्तों को जो इको सेंसिटिव जोन बना दे देने देना चाहिए जिससे कि लोग वहाँ पे जा नहीं सके, इस तरीके का रेस्ट्रिक्शन लगाना चाहिए। वे फॉरवर्ड में कहा जा रहा है कि हमें की सोर्स ऑफ कॉन्फ्लिक्ट को रिकॉग्नाइज करने की ज़रूरत है। मीन मीन्स ये एक हाई टाइम है जिसमें कि हम लोग पहले ये देखें कि एक्चुअली ये कॉन्फ्लिक्ट राइज क्यों हो रहा है, कहाँ से हो रहा है। साथ ही कम्युनिटी सेंट्रिक मैनेजमेंट और कंजर्वेशन करने की ज़रूरत है। इट मीन्स कि लॉन्ग टर्म जो कंजर्वेशन मेजर्स है उसको लाने की ज़रूरत है, क्योंकि ये एक ऐसी प्रॉब्लम है ना कि जो आपका हमेशा चलेगा। ऐसा नहीं है कि दो महीने चार महीने चलेंगे उसके बाद नहीं चलेगा, ये तो हमेशा चलेगा जब तक पृथ्वी में ये जानवर है, ये मतलब कि मनुष्य है, तो इस तरीके का कॉन्फ्लिक्ट चलेगा। तो हमें एक बहुत अच्छा खासा इंटीग्रेटेड प्रोजेक्ट एरिया मैनेजमेंट लाना चाहिए। साथ ही जो फॉरेस्ट गवर्नेंस है और जो मैनेजमेंट है उसको इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। Twenty four into seven monitoring using कुछ टेक्नोलॉजी हमें यूज़ करना चाहिए। कॉरिडोर को, जो एलिफेंट कॉरिडोर होता है और कुछ जानवरों की कॉरिडोर होती है, तो उसको एक अच्छा मैनेज करना चाहिए। साथ ही फ्रंटलाइन कैपेसिटी बिल्डअप करना चाहिए। और मैं तो ये कहती हूँ कि जो रास्तों के बीच में जो जो जंगलों के बीच में रास्ते होते हैं ना, उसके बीच से भी एक कॉरिडोर बना देना चाहिए। जो एनिमल कॉरिडोर हो तो वो अपना वहाँ से मूव करे। ये कॉन्फ्लिक्ट अराइज भी उसी कारण से ज़्यादा होता है कि वहाँ से जो जंगलों के बीच में जो राट काट के रास्ते बना दिए जाते हैं और लोग जाते हैं और उस तरीके के रास्ते में लोग हाई स्पीड में जाते हैं, तो ऑब्वियस है कि कोई भी जानवर आएंगे तो उनसे या तो ह्यूमन बीइंग को प्रॉब्लम होगा या तो वो उन एनिमल्स को प्रॉब्लम होगा। तो एक और भी सॉल्यूशंस है।
अब इस एग्जाम्पल, इस फिगर को आप देखिए तो बेटर तरीके से समझ पाएंगे। ये आप अगर जानते हो तो बहुत अच्छी बात है, नहीं जानते हो तो आपको लग रहा होगा कि ये हमारे इंडिया में नहीं है, बट बेसिकली ये हमारे इंडिया में है और पहली बार ऐसा ओवर पास इसे कहते हैं। तो ये आपका दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे है जहाँ पे ये ओवर वेज ओवर पासेस बनाया गया है एनिमल्स के लिए। अब देखिए दोनों साइड ये जंगल होते हैं, इस तरीके का रोड बनाना पड़ता है जंगलों को काट के, जस्ट because क्योंकि जो बाय रोड अगर ट्रैवल करते हैं दिल्ली तो मुंबई तो उनके लिए आसानी हो, लेकिन ये जानवर इसी के बीच में आते हैं तो बस कटफट जाते हैं। लेकिन ये जानवरों के लिए अगर अलग से इस तरीके का हाईवे बनाया जाए जिसको ओवर पास कहते हैं तो इससे बेटर होगा, एनिमल ह्यूमन कॉन्फ्लिक्ट की जो संभावनाएँ हैं वो कम हो पाएगी। तो ये हमारे इंडिया का पहला है जो दिल्ली मुंबई, अ, अ, एक्सप्रेसवे में देखने को मिलेगा। बट इस तरीके का हमें हर राज्य में इस तरीके का बनाना होगा जिससे कि जहाँ पे ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट होता है ना उस एरिया में तो इस तरीके की ओवरपास बनाने की ज़रूरत है। ओके, तो आप देख सकते हो कितना शानदार है ये जानवर, अपना इधर से इधर आएंगे, इधर से इधर आएंगे, उनको रोड में नीचे जो है ना टकराने की ज़रूरत ही नहीं है। ओके, तो यही कहा गया। और ऑल्टरनेटिव और अनकन्वेंशनल वे भी ज़रूरी है, जैसे कि यही मैं बता रही थी, ठीक है। साथ ही साथ देखिए लैंडस्केप लेवल, अ, आपका अप्रोच है जिससे कि यहाँ पे ह्यूमन एनिमल, एनिमल कॉन्फ्लिक्ट को एड्रेस किया जा सकता है। तो एक स्टडी के द्वारा ये बताया गया कि जो एनिफ-, एलिफेंट है ऑन डेली बेसिस दो साल के लिए कर्नाटक में, उनके द्वारा यहाँ पे कंक्लूड किया गया कि लैंडस्केप लेवल मैनेजमेंट हमें ज़रूरी है करने का, जिससे कि हम लोग ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट को कम कर सकते हैं। अगर फूड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा आप देखोगे तो लैंडस्केप लेवल स्ट्रैटेजी जो है ना वो बहुत लार्ज स्केल में कुछ प्रोसेस से यहाँ पे डील करती है, जो कि इंटीग्रेटेड मैनर में भी होता है और जिसमें नेचुरल रिसोर्सेज जो है वो भी यहाँ पे आपका कंबाइन होता है, इन्वायरमेंट और लाइवलीहुड कंसिडरेशंस भी होती है। तो लैंडस्केप अप्रोच है क्या, पहले ये देख लीजिए। यहाँ पे देखिए पहले एडेप्टिव मैनेजमेंट होना चाहिए, उसके बाद कॉमन कंसर्न एंट्री पॉइंट होनी चाहिए, मीन्स एक ही एंट्री पॉइंट होनी चाहिए ह्यूमन बीइंग की, मल्टीपल स्किल्स हो, अ, यहाँ पे मल्टी फंक्शनैलिटी हो, मल्टी स्टेक होल्डर्स हो, नेगोशिएटेड ट्रांसपोर्ट और लॉजि-, अ, चेंज लॉजिक हो, क्लैर-, अ, क्लैरिफिकेशंस हो राइट और रिस्पॉन्सिबिलिटी का, पार्टिसिपेटरी हो यूज़र फ्रेंडली मॉनिटरिंग की, रेजिलियंस हो और स्टेक होल्डर कैपेसिटी भी यहाँ पे मजबूत होनी चाहिए। तो ये दस तरीके का आपका लैंडस्केप अप्रोच देखने को मिल रहा है। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इस तरीके का आप लोग भी जो है समझ सकते हो, इसको आप लोग कहीं पे भी लिख सकते हो अगर ह्यूमन एनिमल, एनिमल कॉन्फ्लिक्ट आ रहा है तो। साथ ही साथ आप देखो scientific management of monoculture plantation है। तो यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो सिंस एलिफेंट, तो यहाँ पे प्रेफर किया जा रहा है कि मोनोकल्चर प्लांटेशन में ही रहना चाहिए। फॉर एग्जांपल आप देखो कि अकाकिया है या फिर यूकैलिप्टस है, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जो है वो भी, उनको भी यहाँ पे सोचना चाहिए कि क्या यहाँ पे हम लोग क्लियर कर सकते हैं इन सारे प्लांटेशंस को। अगर ये सारे प्लेस अवेलेबल नहीं हो तो एलिफेंट जो है ना वो एग्रीकल्चर एलिफेंट हैबिटाट में ही रहेंगे। ऑब्वियस है कि जहाँ पे जानवर की रहने की जगह है उनको अच्छे तरीके से हम लोग को बनाना चाहिए, डिफाइन करना चाहिए, नहीं तो फिर तो कुछ जानवर ऐसे होते हैं जो खेत में आके रहते हैं, खेत को बर्बाद करते हैं, तो ये सारा काम ना हो। रेगुलर मॉनिटर भी करना है, जो लैंड यूज़ प्रैक्टिस आज के डेट में चेंज हो गया है तो उसको भी मॉनिटर करना है कि एटलीस्ट जो जोन, जो एरिया एनिमल्स के लिए डिफाइंड है वहाँ पे किसी भी तरीके का चेंज ना हो, वहाँ पे किसी भी तरीके का डेवलपमेंट ना हो, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट ना हो।
साथ ही फॉरेस्ट रेमिनांट्स को भी प्रिजर्व करना है, मोनोकल्चर रिफ्यूजी को भी यहाँ पे आपका जो है प्रिजर्व करना है। तो ये पूरी तरीके से आर्टिकल किसके ऊपर है, तो ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट के ऊपर। काफ़ी शानदार आर्टिकल थी, काफ़ी अच्छा लगा। यहाँ पे आप देख सकते हो कि प्रोटेक्टेड बट नॉट सेफ, यानी कि प्रोटेक्टेड एरिया है लेकिन वो सेफ नहीं है, वहाँ पे भी ह्यूमन बीइंग से कॉन्फ्लिक्ट चलते ही रहता है। टोटल यहाँ पे बताया जा रहा है कि 726 प्रोटेक्टेड एरिया है हमारे इंडिया में, जिसमें कि 4% है टोटल लैंड एरिया का। फाइन। टाइगर की अगर आप लोग I U C N red list के हिसाब से देखो तो ये इंडेंजर्ड कैटेगरी में आते हैं और 29% है जो कि टाइगर रिजर्व्स के बाहर है। फाइन। एलिफेंट का आप देखो 67% है जो कि आउटसाइड ये प्रोटेक्टेड एरिया है और इनकी I U C N red list vulnerable है। ये डेटा आपका वेस्ट बंगाल और झारखंड से मिला है, जिसमें ये इंडिकेट किया गया है कि 235 265 डेज़ जो साल में है वो अपने प्रोटेक्टेड एरिया के बाहर ही रहते हैं। वुल्फ आप देखो तो ये 100% ऑलमोस्ट ये बाहर ही रहते हैं प्रोटेक्टेड एरिया के, लेकिन इनका लिस्ट कंसर्न है, यानी कि इनकी पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है। ब्लैक बक की बात करें तो ये भी लिस्ट कंसर्न है, इनकी पॉपुलेशन भी बहुत ज़्यादा है, 50% ये प्रोटेक्टेड एरिया के बाहर रहते हैं। गैंगेटिक डॉल्फिन जो कि आपको पता है कि ये प्रोटेक्टेड एरिया के 100% बाहर रहते हैं, इनका आई यू सी एन जो है वो आपका इंडेंजर्ड है। तो मेनली आप देखो गैंगेटिक डॉल्फिन पाया कहाँ जाता है, जहाँ पे गंगा है वहीं पे, और ये वाल्मीकि विक्रमशिला गैंगेटिक डॉल्फिन सेंचुरी है जो कि पहली बार यहाँ पे बिहार के भागलपुर डिस्ट्रिक्ट में बन रहा है। तो इसको नोटिफाई किया जाएगा आगे चल के प्रोटेक्टेड एरिया, बट अभी ये प्रोटेक्टेड एरिया नहीं है तो इसलिए ये लिखा गया है, ठीक है। तो थोड़ा बहुत इसके बारे में आपको होना चाहिए, ज्ञान होना चाहिए। तो यहाँ पे हमने बहुत शानदार आर्टिकल देखा ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट, आपको समझ में आ गया होगा कि ये ये भी एक मेजर इश्यूज़ है और किस तरीके से इसको डील करना है, क्यों इतना होता है, क्या रीज़न है, सारी चीज़ें हमने देखी। अगर इसको ऐसे ही छोड़ दिया जाए तो आगे चल के इसका कॉन्सिक्वेंसेस क्या होगा, हमारी सरकार क्या कह रही है, रिकमेंडेशन जो दिया गया है एनजीटी के द्वारा, यूपी गवर्नमेंट के द्वारा, इंडो जर्मन के द्वारा, तो उन सबको रिकमेंडेशन भी आप लिख सकते हो। वे फॉरवर्ड भी आपको पता होना चाहिए। और एक मस्त सा यहाँ पर आपका सोल्यूशन बताया गया है, ये है लैंडस्केप अप्रोच, यानी कि एक अलग से आपका एक लैंड होना चाहिए जिसमें कि आपका एक कॉमन एंट्री पॉइंट हो, कॉमन एग्जिट पॉइंट हो, एक ही रास्ता हो जहाँ से जानवर या इंसान घुसे, या फिर जानवर के लिए ही कहा जा रहा है तो जानवर घुसे और एक ही रास्ता हो जहाँ से जानवर निकले, और इसको टाइम टू टाइम मॉनिटर किया जाए, एडेप्टेशन यहाँ पे मैनेजमेंट हो और राइट्स रिस्पॉन्सिबिलिटी, सारी चीज़ें बहुत बेहतरीन तरीके से यहाँ पे सजाया गया है। फाइन। अब आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल में जो कि ई वेस्ट है, यानी कि इलेक्ट्रॉनिक कचरा। अब इसके बारे में आपको जान के बहुत अच्छा लगेगा, ऑलरेडी मैं इसके बारे में तो डिस्कस की ही हूँ। ये ऐसा टॉपिक है ना जो कि आगे आने वाले दिनों में हमारी मुसीबत बढ़ाएगी, ठीक है। तो आप भी इसको फील कर पाओगे क्योंकि आप भी इसमें कंट्रीब्यूट करने वाले हो। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे हम लोग देखते हैं एज़ पर रिपोर्ट जो कि सी पी सी बी के द्वारा यानी कि सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के द्वारा ऐसा कहा गया है कि इंडिया में आप देखो 2018-19 में जो ई वेस्ट है, इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट है, वो जस्ट 10% है। और ये आप देखो कि 2017-18 में कितना था तो 3.5% था। इट मीन्स कि एक साल में हमारी जो यहाँ पे कचड़े निकलने की जो रेट है वो भी ई वेस्ट की, तो वो कितना हद तक बढ़ चुका है। ई वेस्ट कहने का क्या मतलब होता है? इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट, जैसे कि आप लोग आज के डेट में मोबाइल यूज़ कर रहे हो या फिर कोई भी गैजेट जैसे आपकी लैपटॉप होगी, डेस्कटॉप होगी या फिर टैब होगा, तो ये सब क्या है, ये आपका ई वेस्ट में आ जाता है, यानी कि इलेक्ट्रॉनिक और इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट है। और इसके या तो पार्ट भी, जैसे कि आप देखो कि आपके मोबाइल के अंदर बैटरी होते हैं, रैम होता है, मदरबोर्ड होते हैं, तो ये सब जो है ना आपका यहाँ पे ई वेस्ट में आता है। इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट की अगर बात करें तो इसमें प्रोडक्ट बहुत लार्ज नंबर पे आते हैं। इसमें सर्किटरी, इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट सब आते हैं, जिसमें कि आपका पावर या बैटरी सप्लाई जिसमें भी होता है, ये सारे जो है इसमें इंक्लूड होते हैं। साथ ही साथ आप देखो कि जो बिगेस्ट कंट्रीब्यूटर है इस तरीके के ई वेस्ट के लेवल में, वो आज के डेट में हाउस होल्ड अप्लाइंसेज आपको देखने को मिलेंगे। हाउस होल्ड आपके घर में क्या क्या है, जैसे आयरन है, वैक्यूम क्लीनर है, वॉशिंग मशीन है, फ्रिज है, ये सब आपके इलेक्ट्रिकल गैजेट्स में आ जाते हैं। बट रैपिडली ग्रोइंग हो रहा है इंटरनेट ऑफ थिंग्स, यानी कि ऐसी चीज़ है जिसमें कि हमारे जो घर के गैजेट्स हैं ना वो कम्युनिकेट करेंगे। Communication between the gadgets is known as internet of things. तो ये इंटरनेट कनेक्टेड सारे गैजेट होंगे। इट मीन्स कि आप समझ सकते हो कि गैजेट का आगे आने वाले दिनों में कितना ज़्यादा और इस्तेमाल होने वाला है। तो ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि इससे हमारा जो ई वेस्ट का कचरा है वो और फास्टर रेट से बढ़ेगा। अगर हम लोग ग्लोबल ई वेस्ट मॉनिटर के हिसाब से देखें, जो 2019 में इनके द्वारा बताया गया है कि अप्रॉक्सीमेटली जो 53.6 million metric tons of e waste है ना, जो कि जनरेट किया गया था, वो यहाँ पे 7.3 केजी पर कैपिटा था, ठीक है। और इसमें एक्सक्लूड किया गया है पीवी पैनल को, इसमें बाहर रखा गया है। एशिया में आप देखो highest quantity of e waste generate होता है, जो कि 24.9 यानी कि 25 मीट्रिक टन यहाँ पे आपका जो है जनरेट होता है। इसके बाद अमेरिका में होता है और फिर यूरोप में होता है। और इंडिया की रैंक कितनी है, तो हम लोग थर्ड लार्जेस्ट जनरेटर है ई वेस्ट के, और वो भी किसके बाद है, तो चाइना और यूएसए के बाद, वो भी ग्लोबल ई वेस्ट मॉनिटर 2020 के रिपोर्ट के हिसाब से ऐसा कहा जा रहा है। अब यहाँ पे पहले हम लोग इंडिया में समझते हैं कि ई वेस्ट को कैसे मैनेज किया जा रहा है इंडिया में। तो ministry of environment forest and climate change के द्वारा एक कानून लाया गया है, वो भी ई वेस्ट मैनेजमेंट रूल, और कब लाया गया था, 2011 में। और इसमें आपका था कि एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी। ध्यान रखिएगा इस शब्द के ऊपर UPSC के द्वारा प्रीलिम्स में क्वेश्चन पूछा गया है कि इसका मतलब क्या है एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी। जहाँ पे आप देखो कि जो प्रोड्यूसर है, जैसे आज के डेट में आपके घर में अगर सैमसंग की फ्रिज है, सैमसंग की एसी है, सैमसंग की मोबाइल है, सैमसंग की लैपी है, तो प्रोड्यूसर कौन हो गए, सैमसंग हो गए। अब आप कुछ सालों के बाद, 2-3 सालों के बाद अपने मोबाइल को बेचना चाहते हो, लैपटॉप आप बेचना चाहते हो, कुछ नया लेना चाहते हो, या फिर अपनी रेफ्रिजरेटर आपकी 10 साल के बाद ख़राब हो गई, तो जो प्रोड्यूसर है ना वो इसी को अवेल करेंगे। इट मीन्स कि जो प्रोड्यूसर है उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी कि उनकी अगर गैजेट कहीं पे भी बर्बाद हो रही है, लोग इसको यूज़ नहीं करना चाह रहे, तो वापस आपके पास ये प्रावधान होना चाहिए कि वही कंपनी वापस उन सारी चीज़ों को ले ले बर्बाद होने के बावजूद भी, बर-, बर्बाद होने के बाद। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी है। इट मीन्स कि जो प्रोड्यूसर है उनके ऊपर भी ये एक्सटेंड किया गया है एक काइंड ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी, ठीक है।
तो ये चीज़ें यहाँ पे बताई गई है। साथ ही साथ आप देखो कि यहाँ पे ई वेस्ट मैनेजमेंट रूल फिर इसी को और ज़्यादा इम्प्लीमेंट किया गया और 2016 में फिर इसको लाया गया, जिसमें कि रखा गया है कि जो मैन्युफैक्चरर है या डीलर है या रिफर्बिशर है या फिर प्रोडक्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑर्गेनाइजेशन है, उनको भी इन सारे रूल्स के अंदर जो है इसके तहत लाया गया है। तो ये भी बात हो गई। साथ ही साथ यहाँ पे जो आरपीओ की बात कर रहे हैं, it means कि पी आर ओ की बात कर रहे हैं, जो कि प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑर्गेनाइजेशन है। What is this all about? ये एक प्रोफेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जो कि प्रोड्यूसर्स को हेल्प करते हैं कि उनकी जो ई पी आर टारगेट है वो यहाँ पे मीट हो सके। It means कि जो आप देखो जितना सैमसंग कंपनी के द्वारा बेचा गया है, मान लीजिए कि एक मिलियन प्रोडक्ट को बेचा गया है, तो उनकी जो टारगेट है कि हाँ चलो ये आपका दस साल में जो है या फिर आठ साल में ये जो एक मिलियन प्रोडक्ट को उन्होंने एक साल में बेचा है, तो वो एटलीस्ट दस साल में इतना प्रोडक्ट जो है उनके पास वापस आ जाना चाहिए। तो ये उनका टारगेट था। तो ये उनका टारगेट कैसे अचीव होगा, तो उसको अचीव करने के लिए एक ऑर्गेनाइजेशन बनाया गया जिसमें कि सारे डेटाज को रखा जाता है। वो यहाँ पे चेक एंड बैलेंस करते हैं, देखते हैं कि इस कंपनी के द्वारा इतना प्रोड्यूस किया गया, लोगों के द्वारा इतना परचेज़ किया गया, तो इतने साल में उनकी जो टारगेट है वो मीट हो रही है कि नहीं हो रही है। उसके बाद आप देखो कि इसी को e waste management amendment rules फिर 2018 में लाया गया, जिसमें कि जो ई वेस्ट जनरेट किया जा रहा है हमारे कंट्री में उसको चैनलाइज किया गया और यहाँ पे फिर से डिसमेंटल किया गया, रिसाइकिल करने की भी बात की गई। जैसे कि हमारे मोबाइल में बहुत सारे ऐसे पार्ट्स होते हैं जिनको कि रिसाइकिल कर सकते हैं और फिर उसको हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं, तो वैसे प्रोडक्ट्स को जो है रिसाइकिल करने की भी बात यहाँ पे रखी गई। इंडिया का फर्स्ट ई वेस्ट अगर आप क्लिनिक देखोगे तो ये भोपाल में सेटअप होने जा रहा है, जिसमें कि सारे जो कचड़े हैं ना उसको वो कलेक्ट करेंगे। उसके बाद इंटरनेशनल बेस्ट प्रैक्टिस भी आप देख सकते हो कि और भी कंट्रीज़ इस तरीके का काम की है। अक्टूबर 2019 में ये बताया जा रहा है कि यूरोपियन यूनियन के द्वारा एक नया राइट वो भी अडॉप्ट किया गया है जो भी रिपेयर करने के लिए स्टैंडर्ड्स को। इसका मतलब है कि 2021 से वन से ये फर्म्स जो है ना अप्लायंस लॉन्गर लास्टिंग रहेगी और यहाँ पे जो सप्लाई किया जाएगा स्पेयर पार्ट ऑफ जो मशीन्स का है वो 10 साल तक के लिए यहाँ पे सप्लाई किया जाएगा। तो यही बातें बताई जा रही है कि ये जो यूरोपियन यूनियन के द्वारा ये आपका मेथड अपनाया गया है जिसमें कि वो अब लॉन्गर पीरियड तक के लिए जो है अपने अप्लायंसेस को बेचेंगे और साथ ही साथ सप्लाई करेंगे जो भी स्पेयर पार्ट होगा मशीन का। तो ये बहुत अच्छी तरीका है, ये इसको भी हम लोग को इंडिया में इम्प्लीमेंट करना चाहिए। ठीक है, चलिए इतना जो है ई वेस्ट जनरेट हो रहा है, लेकिन इसे इशू क्या निकल कर आ रही है, प्रॉब्लम क्या है अगर इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट निकल कर आ रहा है। आपको पता है कि हमारे यहाँ कचरे तो कम नहीं होते हैं, बहुत सारे कचरे हैं जो कि रोड पे भी पड़े रहते हैं, लेकिन इस ई वेस्ट को हम लोग को कंसर्न में लेना होगा, इसको हम लोग ऐसे ही रोड पे नहीं छोड़ सकते जस्ट because क्योंकि ये हमारे ह्यूमन हेल्थ के लिए हैजार्डियस है। ई वेस्ट जैसे कि आप लोग देखते हो कि जो आप इतना फ्रिक्वेंटली अपने मोबाइल्स, लैपटॉप, गैजेट से घिरे पड़े हो, उससे बहुत हार्मफुल टॉक्सिक सबस्टांस भी आपके बने होते हैं, वो बहुत ही हार्मफुल टॉक्सिक सबस्टांस से बने हैं, जैसे कि लिथियम है, मरकरी, निकेल, या फिर आप देखो कि पॉलीक्लोरिनेटेड बाइफिनाइल्स है, arsenic, cadmium, cobalt, copper, nickel, तो इन सारी चीज़ों से बने होते हैं जो कि हमारे हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होता है। साथ ही साथ हमारे इन्वायरमेंट हेल्थ के लिए भी अच्छा नहीं है। ये जो टॉक्सिक मटेरियल है ना, ये आप देखो कि काफ़ी ज़्यादा रिलीज़ होते हैं हमारे पानी में, ग्राउंड वाटर में, सॉइल में, एयर में, जिसके कारण हमारे लैंड और सी एनिमल्स को काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट हो रहा है। तो आप लोग देखो कि पानी में भी आप लोग पढ़ते हो कि कैडमियम की मात्रा बढ़ बढ़ रही है, आर्सेनिक की मात्रा बढ़ रही है, जो कि आज के डेट में पानी जो है वो ड्रिंकिंग के लिए भी वो उतना ज़्यादा सही नहीं है। तो क्यों नहीं है? जस्ट because आप लोग देख सकते हो कि इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स के कारण भी इस तरीके का हो सकता है। इम्प्रॉपर मैनेजमेंट अगर हमारा ई वेस्ट का हुआ तो इससे ग्लोबल वार्मिंग भी बढ़ेगा, गर्मी भी बढ़ेगी। टोटल यहाँ पे 98 मिलियन मीट्रिक टन जो है कार्बन डाइऑक्साइड ये आपका रिलीज़ होता है इस तरीके के। अगर हम लोग इस तरीके का फ्रिज अगर डिस डिस्कार्ड कर देते, एयर कंडीशनर अगर हम लोग यहाँ पे डिस्कार्ड कर देते, तो इससे डायरेक्ट जो है कार्बन डाइऑक्साइड कितने मात्रा में 98 million metric ton of carbon dioxide release होता है एटमॉस्फेयर में। लो रिसाइकलिंग कैपेसिटी है, यानी कि सारे जो ई वेस्ट है उसमें आप देखो कि बहुत कुछ ही ऐसे मटेरियल होते हैं जिसको कि रिसाइकल किया जा सकता है, जैसे कि प्लास्टिक हो गए, ग्लास और मेटल्स हो गए। लेकिन बहुत सारे ऐसे भी मटेरियल्स हैं जिनका हम लोग रिसाइकलिंग नहीं कर सकते। तो टोटल ई वेस्ट का आप देखो तो सिर्फ यहाँ पे 17.4 परसेंट ही है जो कि कलेक्ट किया जाता है और ग्लोबली लेवल पे रिसाइकल किया जाता है। साथ ही डेवलपिंग कंट्रीज़ में डंप करना, एक large amount of E countries है जो कि डेवलप कंट्रीज़ है वो उसको डेवलपिंग कंट्रीज़ में आपका डंप किया जाता है, जिससे कि वहाँ के लोगों में और इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा देखने को मिला है। इवन कुछ इंटरनेशनल ट्रीटीज़ भी है, जैसे कि बेसल कन्वेंशन है, जो कि इस तरीके का जो हैजार्डियस मूवमेंट का ट्रांसपोर्ट होता है उसको रोकता है, इलीगल शिपमेंट को रोकता है, डंपिंग जो किया जाता है ई कंट्रीज़ का उसको भी यहाँ पे लिया जाता है तो उसको रोका जाता है। तो इंटरनेशनल कन्वेंशन का ध्यान रखना आपको। तो ये सारे कुछ इशूज़ हैं। मेजर्स क्या लिए जा रहे हैं ई वेस्ट को मैनेज करने के लिए? तो सबसे पहला है कि फॉर्मल कनेक्ट कलेक्शन की बात की जा रही है, जैसे कि आपके घर में गाड़ी वाला आया है, कचरा निकाल आता है तो सॉलिड वेस्ट लिक्विड वेस्ट को वो लेकर जाता है। उसी तरीके से यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन होनी चाहिए, प्रोड्यूसर्स होनी चाहिए, गवर्नमेंट हो, म्यूनिसिपल कलेक्शन पॉइंट हो, पिकअप सर्विस हो, जो कि इस तरीके का घर टू घर, डोर टू डोर जाकर वो ई वेस्ट को कलेक्ट करें। रिसाइकिल करना है ई वेस्ट को। ई वेस्ट को कलेक्ट करके ही कुछ नहीं होगा, इसको रिसाइकलिंग फॉर्म में अगर हम लोग डालेंगे तभी जाके कुछ हद तक हमारी जो ये यहाँ पे जो मटेरियल है उसका सही इस्तेमाल हो पाएगा। कंजर्व करना है लैंडफिल स्पेस और साथ ही साथ इसको अगर रिसाइकलिंग प्रोसेस में डालते हैं तो इस तरीके से जॉब भी इंक्रीज़ होगी। ई वेस्ट लेजिस्लेशन लानी होगी, कानूनी तौर पर एक कानून लाना होगा। इंडिया के द्वारा फर्स्ट जो कानून लाया गया था ई वेस्ट में वो आज नहीं, आज से दस साल पहले ही लाया गया था 2011 में। तो इसी तरीके का और भी कानून लाने की ज़रूरत है जो कि non binding binding in nature होनी चाहिए। ई वेस्ट मैन डेटा की अगर बात करें, it means कि किस तरीके का कितना क्वांटिटी और कितना फ्लो हो रहा है ई वेस्ट ई वेस्ट का। इससे हम लोग जो है ना, एक आप देख सकते हो कि इससे हम लोग समझ सकते हैं कि इसको कैसे मॉनिटर करना है, कैसे कंट्रोल करना है। अल्टीमेटली जो इसका ट्रांसपोर्टेशन है, it means कि from develop countries to developing countries, इसको हम लोग को कैसे प्रिवेंट करना है, ये सारी चीज़ें, चीज़ों का डेटा भी होना चाहिए। साथ ही अवेयरनेस बढ़ानी है, जैसे आप लोग को भी पता होना चाहिए कि जिस तरीके का आप लोग ई वेस्ट यूज़ कर रहे हो तो इसको आप लोग को जो है ना, अगर इस तरीके का एक्सटेंडेड प्रोड्यूस रिस्पॉन्सिबिलिटी है, अगर आपके क्षेत्र में इस तरीके की फैसिलिटी है कि जहाँ से आप जिस स्टोर से खरीदे हो, जिस कंपनी की खरीदे हो, उसमें अगर अपने गैजेट्स को वापस दे सको तो ये काम आप लोग को करना चाहिए। Ministry of electronics and information technology के द्वारा ई वेस्ट अवेयरनेस प्रोग्राम, वो भी डिजिटल इंडिया के तहत इसको इनिशिएट किया गया, जिससे लोगों को ये अवेयरनेस देना है कि कैसे जो है ये ई वेस्ट हैजार्डियस है और इसको रिसाइकलिंग करने के लिए वो भी अनऑर्गेनाइज सेक्टर्स के द्वारा उनको एजुकेट करना है कि क्या ऑल्टरनेटिव मेथड हो सकता है जिससे कि ये ई वेस्ट को डिस्पोज किया जा सके। अब बेसल कन्वेंशन की बात हुई है तो बेसल कन्वेंशन के बारे में देख लेते हैं। Basel convention on control of trans boundary movement of hazardous waste and this their disposals. It means कि बेसल कन्वेंशन है जिसमें कि ये देखा जाता है कि जो हैजार्डियस मूवमेंट होता है ना वेस्ट मटेरियल का, तो उसको रोका जाता है, ठीक है। इसको 1989 में ही अडॉप्ट किया गया था और 1992 से ये आपका आया है जिससे कि इसमें काम हो रहा है। इंडिया के बारे में आपको पता होना चाहिए कि इंडिया इसका पार्ट है। क्यों पार्ट है? क्योंकि आप लोग को पता है कि हम लोग डेवलपिंग कंट्रीज़ में काउंट होते हैं, तो ऐसी चीज़ हमारे साथ भी ना हो कि डेवलप कंट्री से कचरे जो है हमारे कंट्री में फेंक दिया जाए। तो इसलिए हम इस कन्वेंशन का पार्ट है जिससे कि अगर कोई भी डेवलप कंट्रीज़ डेवलप हमारे कंट्री में लाकर अपने ई वेस्ट को फेंकते हैं, डंप करते हैं, तो इसके लिए हम लोग जो है आ, कुछ कर सकें, हमारे पास हथियार हो। बेसल कन्वेंशन जो है अपने पार्टीज़ को ऑब्लाइज करते हैं कि वो इंश्योर करें कि इस तरीके का कचरा को वो बेटर तरीके से मैनेज करेंगे, डिस्पोज करेंगे, वो भी इन्वायरमेंट में बिना किसी इम्पैक्ट के। तो ये सारी चीज़ें होती है बेसल कन्वेंशन के अंदर। I think कि अब आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा। काफ़ी अच्छी आर्टिकल थी जो कि ई वेस्ट से रिलेटेड थी, डेटा, फैक्ट्स और क्या इशू है, क्या यहाँ पे करना चाहिए, सारी चीज़ें आपको पता चल गया। अब आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल में जो कि अगेन वेरी इंपॉर्टेंट है, सोलर रूफटॉप सिस्टम। कहने का मतलब है कि छतों पे जो है सोलर पैनल लगाने की बात की जा रही है। तो देखते हैं क्या है इस बार। रिसेंटली गवर्नमेंट के द्वारा एक एडवाइजरी यहाँ पे जो grid connected solar rooftop programme है जिसका फेज़ टू आपका चल रहा है, तो इससे रिलेटेड कुछ एडवाइस दिया गया है और रखा गया है कि charging more price than the rate decided by discom, यानी कि जो डिस्कॉम कंपनी है वो यहाँ पे जो कंज्यूमर यानी कि जो डोमेस्टिक कंज्यूमर है, अगर वो अपने छतों पे सोलर पैनल लगाते हैं और उससे इलेक्ट्रिसिटी अगर ज़्यादा जनरेट होता है तो ये प्रोविज़न है कि डिस्कॉम कंपनी को बेचा जा सकता है। तो जो बेचा जाता है तो इसमें क्या है ना कि यहाँ पे आ, कहा जा रहा है कि कुछ वेंडर्स जो है वो यहाँ पे ज़्यादा प्राइस चार्ज कर रहे हैं, जिस जितना डिस्कॉम यहाँ पे रेट रखे ना उससे ज़्यादा जो है कुछ वेंडर्स जो है वो चार्ज कर रहे हैं। तो रूफ टॉप पहले सोलर सिस्टम के बारे में समझते हैं। ये जो सोलर रूफटॉप सिस्टम है ये सोलर पैनल है जो कि छतों में आपका इंस्टॉल किया जाता है कोई भी रेसिडेंशियल, कमर्शियल, इंस्टीट्यूशनल या फिर इंडस्ट्रियल बिल्डिंग में, जिससे कि इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हो। ये जो सोलर रूफटॉप सिस्टम है ये दो तरीके का होता है। एक तो होता है जिसमें स्टोरेज फैसिलिटी हो, ठीक है, जिसमें कि आपके पास आपको बैटरी लगानी होगी और जितना भी आपका जन, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो रहा है उसको आप बेटर तरीके से स्टोर कर सको। दूसरा होता है ग्रिड कनेक्टेड आपका सोलर रूफटॉप सिस्टम।
इस सिस्टम में क्या होता है कि डीसी पावर जनरेट होता है। ये आपका सोलर जो रूफटॉप पैनल है, सॉरी ये रूफटॉप सोलर रूफटॉप पैनल नहीं है, ये एसपीवी पैनल होता है, जिससे कि आपका जो जी डीसी पावर जनरेट होता है ना उसको कन्वर्ट किया जाता है एसी पावर में, और ये पावर कंडीशनिंग यूनिट होता है। तो ये जो एसी पावर है ये आपका फुल्ली जो है आपकी जो कैपेसिटिव लोड है उसके द्वारा यूटिलाइज़ किया जाता है, और जो एक्सेस पावर है वो ग्रिड्स के थ्रू जो है वो चला जाता है। तो यहाँ पे क्या है, इन केस अगर सोलर पावर नॉट सफिशिएंट है, क्योंकि क्लाउड कवर अगर हो जाता है, सबसे बड़ी ड्रॉबैक मुझे यही लगता है कि अगर क्लाउड कवरिंग हो गया, बारिश वारिश होती है तो यहाँ पे सूरज की रोशनी नहीं मिल पाती है, तो ये सोलर पैनल आपका काम नहीं करता है। इट मीन्स कि इलेक्ट्रिसिटी जनरेट नहीं करता है। तो ये जो कैप्टिव लोड्स है ना, ये served by drawing power from the grid. तो तो इस ग्रिड के थ्रू जो है वो आपका इलेक्ट्रिसिटी आपके घर तक पहुँचता है। तो ये दो तरीके का है, एक तो ग्रिड है, जैसे कि आप देखते हो कि ग्रिड किस तरीके का ऐसा होता है। आप जब ट्रेन वगैरह से ट्रैवल करते हो तो ये आपको एक इलेक्ट्रिसिटी वायर देखने को मिलता है, तो यहाँ पे आपका कनेक्टेड होता है इस ग्रिड से। तो वही चीज़ है कि आप लोग भी सोलर पैनल लगाओ तो आपके छत से जो है ना वायर लाकर इस ग्रिड से कनेक्ट कर लिया जाएगा, और यहाँ पे जो आपका डीसी पावर जनरेट होगा तो उसको एसी पावर में कन्वर्ट किया जाएगा और इसी ग्रिड में आपका रहेगा। तो जब आपके यहाँ सोलर पैनल काम नहीं करेगा तब उस केस में जो है ना यहाँ से ग्रिड से आपको इलेक्ट्रिसिटी मिल जाएगा। और एक तो है कि आप इलेक्ट्रिसिटी को बैटरी लगा के जनरेट जितना हो रहा है उसको आप स्टोर करके रखो, तो उससे क्या होगा ना कि जैसे दिन भर आपका बैटरी यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हुआ और रात भर जो है आप उसको सेव करके रखें, फिर उसके बाद नेक्स्ट दिन अगर मान लीजिए कि क्लाउडिंग है, पूरा आपका सोलर पैनल चार्ज नहीं हुआ, तो जो इलेक्ट्रिसिटी लास्ट डे आपका जनरेट हुआ था तो उसी को आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो दो तरीके का होता है। हमारे यहाँ नेशनल सोलर मिशन भी है जिसका टारगेट है कि 100 gigawatt install capacity solar energy को एट द एंड ऑफ 2022 तक हमें जो है इसका ये टारगेट हमें अचीव करना है। साथ ही इसमें से आप देखो कि 40 गीगावाट जो है वो यहाँ पे एसआरटी सिस्टम से लाने की बात की गई है, यानी कि सोलर रूफटॉप जो टारगेट है उससे हम लोग को 40 गीगावाट लाना है। आज के डेट में आप देखो कि एसआरटी सिस्टम जो है वो सिर्फ 12% ही यहाँ पे जनरेट कर पाया, और जो इंस्टॉल कैपेसिटी है एसआरटी सिस्टम का वो यहाँ पे आपका 117 मेगावाट 2013 में था, और आज के डेट में 5.96 गीगावाट आप लोग समझो कि ये 2022 में है, तो बहुत ही 2020 में है, तो ये बहुत ही ज़्यादा आपका बढ़ चुका है। ग्रिड कनेक्टेड अगर रूफटॉप सोलर प्रोग्राम की बात करें जो कि आज के डेट में फेज़ टू चल रहा है, तो इसके अंदर कौन मिनिस्ट्री है? Ministry of new and renewable energy, जिनके द्वारा ये प्रोग्राम लॉन्च किया गया है और इसको आपका इंप्लीमेंट किया गया है डिस्कॉम कंपनी के द्वारा। डिस्कॉम कंपनी होते हैं जो इलेक्ट्रिसिटी डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, उनको हम लोग कहते हैं। इस प्रोग्राम का ऑब्जेक्टिव यही है कि एक कैपेसिटी जो 40 गीगावाट का कैपेसिटी है वो भी 2022 तक इसको अचीव करना है, वो भी ग्रिड के थ्रू। डिस्कॉम जो है वो कॉम्पनसेटेड है एडिशनल एक्सपेंडिचर यहाँ पे जो किया जा रहा है इस स्कीम को इम्प्लीमेंट करने के लिए। अब इस प्रोग्राम में भी आपका दो कंपोनेंट है, एक ए कंपोनेंट है, इसके अंदर क्या है कि सेंट्रल फाइनेंशियल असिस्टेंस है, जो कि जो घरों पे अगर इस तरीके का सोलर पैनल लगा रहे हैं तो उनके लिए है। इट मीन्स कि 40% बेंचमार्क कॉस्ट रखा गया एसआरटी सिस्टम का, और कितने के लिए, तो थ्री किलो वाट जो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होता है। ट्वेंटी परसेंट बेंचमार्क रखा गया है एस आर टी सिस्टम में और कैपेसिटी कितना है, थ्री किलो वाट से टेन किलो वाट। ट्वेंटी परसेंट जो है वो यहाँ पे ten kilo watt capacity पर हाउस के लिए रखा गया। तो ये कैटेगरी है, इतना आपको रटने का ज़रूरत नहीं है, एक बार आप देख लो। अगर आप लोग देखो कि यहाँ पे सेंट्रल फाइनेंस असिस्टेंट जो है वो अवेलेबल नहीं है दूसरे कैटेगरी में, इट मीन्स कि ये सिर्फ घर के लिए है और यहाँ पे आपका एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है जैसे कोचिंग वगैरह है, सोसाइटी है या फिर गवर्नमेंट कमर्शियल आपका बिल्डिंग है, इंडस्ट्रियल है, इंस्टीट्यूशनल है, तो इन सारे कैटेगरीज में आपका जो है ना ये सेंट्रल फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड नहीं किया जाएगा। तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। ये इस तरीके के जो स्टेटमेंट होते हैं ना उसको आपको ध्यान में रखना है, क्योंकि इसी तरीके के स्टेटमेंट से आपका प्रीलिम्स में आपका क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है। तो ये सारे ध्यान ये चीज़ें याद रखिए, इतना कैटेगरी तो आपको याद नहीं रखना है, क्योंकि ये आप अगर घर पे अपने सोलर पैनल आप लगाओगे ना तो ये सारी चीज़ें आपको पता चल जाएगा एक बार अगर आप लगाओगे तो। कंपोनेंट बी क्या है कि ये परफॉर्मेंस बेस्ड इंसेंटिव्स दिया जाता है डिस्कॉम को, ठीक है, तो ये ध्यान रखना है। अब प्रोग्राम ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि कार्बन डाइऑक्साइड, तो इससे यही टारगेट लगाया गया है कि कार्बन डाइऑक्साइड की जो इमिशन है वो 45 टन पर ईयर ये आपका कम होगा। एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी यहाँ पे जनरेट होगा, जिससे कि नाइन लाख जॉब जो है हर एक साल स्किल और अन अनस्किल्ड वर्कर्स के लिए यहाँ पे क्रिएट होगा। तो ये प्रोग्राम से दो एक्सपेक्टेशन लगाया जा रहा है, यानी कि हमारे यूथ का भी भला होगा, हमारे इन्वायरमेंट का भी भला होगा। सिग्निफिकेंस क्या है इससे अगर हम लोग देखें तो सबसे सबसे पहले बात है कि हमारे इंडिया में आप देखते हो कि इलेक्ट्रिसिटी की कमी है, बिजली की कमी है। कई बार आप देखो कि आपके घर में जो है छः छः घंटा आठ आठ घंटा बिजली गुल हो जाती है। तो बहुत सारे ऐसे एरिया है और हंड्रेड परसेंट इलेक्ट्रिफिकेशन है नहीं। अब सरकार ये कहती है वो बात अलग है, बट आप लोगों को ये पता है कि ग्राउंड लेवल पर हंड्रेड परसेंट इलेक्ट्रिफिकेशन है नहीं। तो ये एक बहुत अच्छा ऑल्टरनेटिव है कि आप अपने घर में बस एक दो सोलर पैनल लगा लो, जिस हिसाब का आपका घर है, जिस हिसाब का आप इक्विपमेंट यूज़ करते हो, इट मीन्स कि कितना आप गैजेट यूज़ करते हो, कितना लोड है आपके घर में, तो उस हिसाब से आपकी जितनी इलेक्ट्रिसिटी की रिक्वायरमेंट है उस हिसाब से आप सोलर पैनल लगा लो तो अच्छा है। बिजली सरकार दे रही है कि नहीं, आपका दिन भर जो है सोलर पावर से चार्ज हो जाएगा और अपना आप मस्त जो है इसको यूज़ करो। सेकंड है कि मोर एफिशिएंट है, यानी कि यहाँ पे कोई ट्रांसमिशन लॉस भी नहीं है इलेक्ट्रिसिटी जितना जनरेट हुआ है उसको यूटिलाइज़ करने में। मेंटेनेंस कॉस्ट भी अगर आप देखोगे तो बहुत कम है, ठीक है। अगर बैटरी वाला आप लेते हो सोलर पैनल तो उसमें मेंटेनेंस कॉस्ट कम है। अगर आप लोग ग्रिड वाला लगाते हो तो उसमें मेंटेनेंस कॉस्ट ज़्यादा है, लेकिन वो डिपेंड करता है कि आप कहाँ पे लगा रहे हो, किस एरिया में लगा रहे हो, वो सारी चीज़ें डिपेंड करती है। कोई एडिशनल स्पेस की ज़रूरत नहीं है इंस्टॉल करने का। सबसे बड़ी बात तो यही है कि आपको एक्स्ट्रा कोई जगह नहीं चाहिए, जहाँ खाली है वहाँ लगा दो, छत पे लगा दो। साथ ही इन्वायरमेंटल फ्रेंडली है, यानी कि यहाँ पे आप देखो कि इन्वायरमेंट से भी ये फ्रेंडली है, कुछ ऐसा नहीं है कि इन्वायरमेंट में भी इम्पैक्ट देगा। लेकिन हर्डल्स क्या है कि इंडिया आज के डेट में फेस कर रहे हैं और जितना इंडिया का टारगेट था वो हम लोग पूरा नहीं कर पा रहे। तो इंडिया के द्वारा जो है सिर्फ ट्वेंटी परसेंट जो टारगेट था, यानी कि हमारा ट्वेंटी ट्वेंटी टू में फोर्टी गीगावाट जो है वो सोलर पावर, सोलर रूफटॉप जो पैनल से हमारा लेना था, उसका सिर्फ ट्वेंटी परसेंट अभी तक हम लोग जो है इसको अचीव किए हैं। तो क्या यहाँ पे स्लो डाउन क्यों है? क्योंकि इंस्टॉलेशन की हाई कॉस्ट है, ठीक है। जैसे मैं अपने घर पे इंस्टॉल कराई हूँ तो इसलिए मैं बता सकती हूँ कि इसकी इंस्टॉलेशन की चार्जेस बहुत ज़्यादा है। वन टाइम इन्वेस्टमेंट है, लेकिन हाँ ऐसा नहीं है कि इतना ज़्यादा है कि आप लोग बिल्कुल भी नहीं दे पाओ। अगर आप लोग सोचो लॉन्ग टर्म के लिए, जितना आप हर महीने दो महीने में जो इलेक्ट्रिसिटी बिल अगर आप भरते हो बहुत ज़्यादा, तो उस हिसाब से आप सोचो ना तो ये बहुत ही सस्ता है, उसके कंपैरिजन में बहुत सस्ता है। लेकिन हाँ वन टाइम आपको इन्वेस्टमेंट करना होगा। आप जिस भी राज्य में है उस राज्य के द्वारा जो है आपको सब्सिडी भी दी जाती है, तो हर राज्य में अलग अलग दिया जाता है, तो इसलिए आपको वो भी आप पता करोगे तो थोड़ा सा आप मैनेज कर सकते हो इसको। लैक ऑफ अवेयरनेस है, लोगों को पता ही नहीं है, लोगों को लगता है कि ये सरकार का काम है, हमारा काम नहीं है, बट आपका भी काम है, आप आराम से इसको जो है अपने छत पे लगा सकते हो। डिस्कॉम डिसइंसेंटिवाइज़ किए हुए हैं एसआरटी को, वो भी कमर्शियल इंटरप्राइज में। जो कमर्शियल प्लेसेस है, जैसे आप देखो कि जहाँ पे मॉल वगैरह है, सरकारी बिल्डिंग वगैरह, तो वहाँ पे इस चीज़ को बिल्कुल कतई मना किया गया है। डिस्कॉम जो है इंसेंटिवाइज़ नहीं करते, वो पैसे वगैरह नहीं देते, सिर्फ आप घर पर लगाओगे तो आपको फ़ायदा होगा। तो ये भी एक प्रॉब्लम है। साथ ही इंपोर्ट डिपेंडेंसी है, यानी कि इंडिया आप देखो कि हमारे यहाँ ये सोलर पीवी जो है ये मैन्युफैक्चरिंग नहीं होती है, हमारे यहाँ इसका मैन्युफैक्चर नहीं होता। और जानकर आपको बहुत ताजुब लगेगा कि हम लोग जो इसको इंपोर्ट कराते हैं वो चाइना से ही अधिकतर आता है, ठीक है। 90% आप देखो कि हमारा ये जो हमारा जो रिक्वायरमेंट है उसको चाइना ही फुलफिल करता है। तो ये भी एक प्रॉब्लम है कि हमारे यहाँ हम लोग इम्पोर्ट इम्पोर्ट डिपेंडेंसी है, हम लोग को तो इम्पोर्ट अपना कम करना है। आज के डेट में आत्मनिर्भर भारत होने के बारे में सोच रहे हैं, लेकिन ये सारी चीज़ें अगर इम्पोर्ट कराएंगे तो कैसे होगा। इनोवेशन और टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट की भी हमारे यहाँ कमी है, ये भी एक मेन हर्डल आपको देखने को मिलेगा। इंडिया में 10 गीगावाट जो है operational solar module manufacturing capacity है, और ये आप देखो कि बिग यहाँ हमारे यहाँ मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है, तो फिर भी हमें रिसर्च और डेवलपमेंट करना चाहिए जिससे कि बेटर तरीके से हम लोग इसका उपयोग कर सकेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है यहाँ पे कि क्या-क्या स्टेप्स लेना चाहिए जिससे कि हम लोग जो है अपनी एसआरटी सिस्टम को शेयर को और ज़्यादा बढ़ा सके। तो सबसे बड़ी बात मुझे लगता है ना कि कंज्यूमर अवेयरनेस की है। जैसे कि अगर आप लोग यहाँ पे पढ़ रहे हो, जो कि मैं अपनी कुछ एक्सपीरियंस अगर शेयर कर पा रही हूँ, तो उससे आप लोग को लग रहा होगा कि आप लोग पढ़ रहे हो इसलिए आप लोग इस चीज़ के बारे में जान रहे हो, लेकिन आप उन सारे दोस्तों से आप लोग मिल के इसके बारे में बात करना जो कि UPSC की तैयारी नहीं कर रहे हैं और जो इतना ज़्यादा वेल अवेयर नहीं है इन सारे टॉपिक को लेकर, तो आप लोग को जान के बहुत हैरानी होगी कि वो ऐसे चौंकेंगे ना कि अच्छा ऐसा भी कुछ है। तो काफ़ी लोग ऐसे भी हैं जिनको ये सारी चीज़ों के बारे में पता नहीं होता है कि सरकार किस तरीके से हमें हेल्प करती है। तो इस ये है कि अवेयरनेस की कमी है। पॉलिसी को पीपल सेंट्रिक बनाना चाहिए। It means कि ऐसा यहाँ पे रखना चाहिए, जैसे कि मैं कहीं ना कि मैं अपने घर में लगवाई थी तो वो पूरा सेटअप था, क्योंकि घर थोड़ा बड़ा है तो इसलिए मुझे ज़्यादा लगाना था सोलर पैनल। मैं nine to ten ten solar panel है मेरे यहाँ, तो वहाँ पे क्या है ना कि इंस्टॉलेशन चार्ज बहुत ज़्यादा लग गए थे मुझे। सारा कुछ बैटरी वाले वगैरह, बैटरी वाला है मेरे पास, तो मैं उसको स्टोर करके रखती हूँ, तो वो बहुत ज़्यादा लग गए थे। और मेरी जो खर्चे थी वो आपका थ्री लाख से भी ऊपर था, लेकिन जो सरकार के द्वारा सब्सिडी सब्सिडी वगैरह दिया गया ना तो थोड़ा सा वो बैलेंस हो पाया। लेकिन अगेन एक प्रॉब्लम ये है ना कि सब्सिडी भी जो मुझे मिली थी वो आफ्टर एट मंथ्स के बाद मिली थी। तो आप लोग समझ सकते हो कि पहले आप लोग को थोड़ा उसको मैनेज करना होगा और <laughs> सब्सिडी देने में कुछ कुछ जो है सरकार बहुत डिले लगा देती। मेरे लिए भी पेपर वर्क बहुत ज़्यादा हो गया तो डिले हो गया था। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। आ, ये जो है ना इंसान के लिए ही बेटर तरीके से बनाना चाहिए और ऐसा टेक्नोलॉजी होना चाहिए कि अगर इंसान इसको ख़रीदना चाहे ना तो उसको कहीं और ज़्यादा सर्च करने की ज़रूरत नहीं है। इट मीन्स कि मैं बहुत सर्च की थी, लेकिन मैं चाइना का जो ये पैनल है उसको मैं लगाना नहीं चाहती थी। मैं सोच रही थी कि कुछ मेड इन इंडिया हो, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। तब जाकर मुझे पता चला कि इस चीज़ के लिए भी हम लोग डिपेंडेंट है चाइना के ऊपर। तो वही बात है, लेकिन और कोई ऑप्शन नहीं है। जितना भी आप देखते हो ना आज के डेट में जो कोची एयरपोर्ट है जिसने पूरी की पूरी अपनी एयरपोर्ट को ही सोलर पैनल से कन्वर्ट कर दिया, तो कोची एयरपोर्ट का आप देख सकते हो उनका एक महीने का जो इलेक्ट्रिसिटी बिल आता था वो पंद्रह करोड़ आता था, ठीक है, एक महीने का या फिर एक साल का कुछ <laughs> ऐसा था। नहीं, उनका तो इलेक्ट्रिसिटी बिल बहुत ज़्यादा आता है, तो एयरपोर्ट का तो वैसे भी आता है। तो उन्होंने जो है ना धीरे धीरे कर कर जो है अपना पूरा सोलर पैनल से उन्होंने अपना डाल दिया है। तो ये भी आप देख सकते हो, कुछ पुदुचेरी की भी एयरपोर्ट है। तो ये सारे कुछ एग्जाम्पल है जिससे कि आप समझ सकते हो कि एक वन टाइम इन्वेस्टमेंट है लेकिन आपका लॉन्ग टर्म के लिए बहुत सही है। साथ ही यहाँ पे जो पॉलिसी बनानी चाहिए वो पीपल सेंट्रिक होनी चाहिए, हैजल फ्री होनी चाहिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा थोड़ा पेपर वर्क भी है, मुझे लगना पड़ा था तब जाके ये सारे काम हो पाते हैं। कैपेसिटी को इन्हेंस करने की ज़रूरत है, साथ ही स्किल डेवलपमेंट हो। इट मीन्स कि स्किल वर्कफोर्स की डिमांड है कि जो इसको सही तरीके से इंस्टॉल करे, मेंटेन करे, रिपेयर करे। ये आप लोग देखो कि अच्छे सिटीज़ में हो, मेट्रो सिटीज़ में हो तो शायद यहाँ पे स्किल्ड वर्कर्स ज़्यादा मिल जाते हैं, बट मुझे लगता है कि छोटे छोटे जगहों पे सिटीज़ में जो है इस तरीके के स्किल्ड वर्कर्स की भी कमी देखने को मिलेगी जो इसको बेटर तरीके से इंस्टॉल करे, ये सारी बातें जो है हो सके। तो ये भी एक प्रॉब्लम कह सकते हैं आप लोग। कंसर्न क्या है, कंक्लूजन क्या है कि इंडिया की जो रिन्यूएबल एनर्जी कैपेसिटी जनरेशन है वो हमारे फोर्थ लार्जेस्ट है पूरे वर्ल्ड में। 2022 तक आप देखो कि हमारा जो रिन्यूएबल एनर्जी की शेयर है वो इंक्रीज होकर two thousand sorry two twenty gigawatt होगी। तो इंडिया का डिमांड है कि सोलर एनर्जी को, तो यहाँ पे क्या है कि हमारी अपॉर्चुनिटी क्रिएट हो पा रही है। डिमांड है हमारा कि लोकली प्रोड्यूस्ड पैनल हो जो कि ग्रो करे छत्तीस गीगावाट ओवर थ्री इयर्स। तो हमारा जो इतना टारगेट ही बताया जा रहा है, तो इसको आप लोग ध्यान रखिएगा। तो इतने सारे जो हमारे टारगेट है इसको अगर पूरा करना है तो हमें एक अच्छा खासा इनिशिएटिव लेना होगा और जितनी भी बातें यहाँ पे बताई जा रही है वो सारी चीज़ों को ध्यान में रखना होगा, तभी हम लोग बेटर तरीके से यहाँ पे काम कर पाएंगे और हमारा जो टारगेट यहाँ पे सेट किया गया है ना उसको हम लोग अचीव कर पाएंगे। फाइन, तो ये सारी बातें बताई जा रही है। हाँ, आप लोग नवंबर मंथ की 2020 की मंथ Current AffairsEress देख सकते हो, जो कि सोलर मैन्युफैक्चरिंग इन इंडिया के बारे में डिटेल में बताया गया कि इंडिया में भी ये सोलर मैन्युफैक्चरिंग की जो प्रक्रिया है वो स्टार्ट हो रही है, बट अभी भी इसको टाइम लगेगा हमारी जो मोटिव है वहाँ तक पहुँचने में, बट कोई नहीं, आप इसको देख सकते हो, बहुत ही अच्छी ये आर्टिकल है। ओके, तो गाइस आज के लिए बस इतने ही रखते हैं। नेक्स्ट हम लोग स्टार्ट करेंगे अंटार्कटिक ओजोन होल से। तो काफ़ी अच्छी इंपॉर्टेंट ये आर्टिकल है। तो लास्ट जो लेसन होगा कल होगा वो उसमें आपकी इन्वायरमेंट कंप्लीट हो जाएगी। फिर परसों आपकी साइंस एंड टेक्नोलॉजी की एक लेसन आएगी जिसमें मैं सारी वहाँ पे कंप्लीट करूँगी। फिर एक दो लेसन आते जाएगी और आपका सोशल इश्यूज़ भी आपका दो ही टॉपिक है वो भी कंप्लीट हो जाएगा। तो अब आपकी इस वीक में जो है मैं इस मंथली मैगजीन को कंप्लीट कर दूँगी। ओके, सो चलिए आज के लिए इतने ही। नेक्स्ट हम लोग मिलते हैं कल। और अगर आपको ये लेसन अच्छी लगती है तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर सकते हैं। कोई भी डाउट कोई सजेशंस है तो कमेंट कीजिए एंड मेक श्योर कि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है। Thank you.